ये सबी दोस्तों को जी राम राम नमश्कार साथ स्रीयकाल में करीशन मलिक मनत डेडी फर्मिंग चैनल के मलडम से आपको दिखा रहा हूं जी अपने खेट से आसपास के जो खेट वह सबी खेट में आपको दिखा रहा हूं जैसा कि आप जानते हैं कि सारी जंगाय बारिश बहुत ज्यादा हुए है और उलावरस्टी हुए है तो यह गेहूं की फसल आप देख सकते जी जहां तक भी आपकी नजर जाएगी यह देख सकते जी आप इस एक एकड़ यह तकरीबन तकरीबन दो से डाही एकड़ है यह जमीन तो इसमें कहीं भी आपको एक भी पोदा नह जी बालियों में थी और यह यहां पर लोस देख सकते जी आप क्योंकि फार्मर को उमीद थी जी यहां पर कि मैं अपनी फसल जो है मंडे में बेच कर अच्छा मुनाफ़ा यहां से लूँगा तो क्योंकि किसान कमेरी कौम फार्मर जमिदार एक ऐसी कौम जी जो बार-बार जो है प्राकरति के आपदा के कान पिछे जाती है और फिर से उठकर आगे आती है लेकिन बार-बार गिर कर उठना संबलना मैं कहूँगा कि अपने आप में एक बहुत होसले का काम है जी तो चार-पाँच महीने की महनत के बाद जब किशान की फसल पकने वाली थी तो यह प्राकरति का अपदाने यह इधर भी देख सकते हैं जी जहां तक भी आपकी नजर जाएगी मैं कहूंगा कि आपको सारा खेत तहसनेस दिखाई देगा अगर एक एकड़ की अवरेज की बात करें पंद्रह कॉंटल की अगर एक एकड़ में अवरेज थी तो अब फिल हाल व बहसों के लिए गाएं के लिए तूड़ा तूड़ी भी कह सकते हैं भूस भी कह सकते हैं भूसी जिंगा पर अलग अलग नाम इसके लिए जाते हैं वो भी चाहिए होगा लेकिन अब अगर हाथ से कटाई अब तो बहुत ही कम लोग करते हैं मसीनों से इसकी कटाई होगी कम तकरिबन तकरिबन तीन पलस यानिके, तीन एकड़ के आस पास उसकी आवरेज वहां पर आकर पड़ेगी तो डेड एकड़ का मैं कहूँगा कि फार्मर को यहां पर पूरा से पूरा लोस हुआ है, तो यहां पर जी मैं सरकारों से भी आगरे करूँगा कि किसनानों को हमारा भारत देश है और किसानी के बगएर जो है भारत में कुछ नहीं है करीशी परदान देश है तो करीशी ही अगर पीछे चलीगी खेती बाड़ी अगर पीछे चलीगी तो देश पीछे चला जाता है तो जी जो बाई आस पास इदर उदर देख रहे सकते हैं देख रहे है हमारे वीडियो तो जी उनसे आग रहे करूँगा कि वीडियो को शेर घरेता कि किसी ने किसी अच्छे इंसान तक वीडियो जाए जहां पर भी किसी परकार की भी किशानों के लिए कोई आवाज उठा सके हल्प करवास के सरकारों से तो जी ये देख सकते हैं क्योंकि आकड़ सरकार भी उठाएगी ऐसा नहीं है आकड़े सरकार भी उठाएगी पटवार खाना भी उठके खेतों में आएगा गरदावर भी खेतों में उठके आएगी उसके बाद एक ओस्त निकाली जाएगी कि वही कितनी जो है नुकसान किशान का हुआ है क्या उसको रैज देनी चाहि और फिर कई बार देखने में आता है जो उपर से मुआओ जाता वो आखिरकार किसान को उतना नहीं मिल पाता है सब को पता है ये चीजे कहने की जरूरत नहीं होती है लेकिन मैं यहां कहूंगा जी किसान का बहुत ज़्यादा लोस हुआ है अब अगर खेत में आके देखे तो जी खूण बिलकुल जलता है दुख बहुत होता है लेकिन प्राकरती कापदा है उपरवाले से ज़्यादा बड़ा कोई नहीं हो सकता उस अलोकिक सकती से बड़ा कोई नहीं हो सकता तो जी ये थी एक छुटी सी विडियो जो मैं आज आपको अपने खेट से दिखा रहा हूँ जो ये बालिया खड़ी हुई है इन बालियों को देखकर भी ये लगता था भी ऐसी सबी के खेटों में खड़ी हो लेकिन इसके साथ आगे ही आप देख सकते हैं बिलकुल पूरा कड़ी आपको बड़ी मुस्किल से खड़ा मिलेगा वो भी आदा खड़ा मिलेगा नहीं तो सारी फसल ऐसे तहस तहस हुई है जी डेरी फार्मिंग भी अब की बार घाटे में जाएगी क्योंकि डेरी फार्मिंग का खर्च बढ़ेगा और दूद के जो दाम आप सभी को प पारियों का नहीं हा क्योंकि उनके पास तो जितनी फसल जाएगी उतना ही दाम किशान को यहाँ पर मिलेगा लेकिन अगर किशान के खेत में जियादा फ़सल होती तो ज्यादा मुनाथा किशान यहाँ पर ले सकता था alémिन अब किशान ही बिल्कूल घाटे में तो बड़ी देनी सतिति है जी, जम्यदारों की, किशाणों की, चाहे किसी भी परकार की खेति हो, तो सारी ही जी टोटलीवेस्ट में हैं, तो ये देख सकते हैं, जी, एक बार फिर से दिखा रहा हूँ, विडियो को यही बर विराम देते हैं, तो विडियो को शेर जरूर करें, ताकि ये कैसी प्राक्रतियापदा आप भी देख सकें जो भाई किशानी नहीं करते हैं और कह देते हैं कि किशान को ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ते हैं तो यह है जिस मेहनत की जो अखरी परिणाम ऐसा मिला है किशानों को जिस मेहनत का ताकि जो भाई खिती बाड़ी से दूर उनको पता लग सके यहां पर आकर किशान की जो है मैनत दम तोड़ देती है वीडियो को शेर करेजी चैनल को सब्सक्राइब करें और फिर मिलते हैं मुझफर नगर मेले में वहाँ पर आप भाईयों को दिखाएंगे मुझफर नगर म करें वहाँ बताद देर सक्रीएंगे मुझफर नगर में मुझफर नगर में। रहाँड़ देर